Hello friends, welcome back to my channel. So आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ get ready with me for outing. तो आउटिंग क्या, मैंने जाना था मम्मी के घर और थोड़ा नया सूट वूट पहनना था, तो मैंने कहा क्यों ना यार एक नो मेकअप लुक का शॉर्ट ले लूँ और कुछ आपको अपना रूटीन बता दूँ कैसे तैयार होती हूँ। तो ये वीडियो भी थोड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा क्योंकि आपको ज़रूर पसंद आने वाला है मेरा नो मेकअप लुक। और सबसे पहले मैं करती हूँ, जब भी कहीं जाना होता है या मेरे पास टाइम होता है तो मैं जेल बाथ लेती हूँ। इन केस मेरी पूरी रूटीन बहुत हेक्टिक रहती है तो मैं सिर्फ शावर बाथ लेके ही फटाफट चेंज करके निकल जाती हूँ। तो जेल बाथ आज मैंने लिया, उसके बाद थोड़ा सा टाइम मैं देती हूँ बाद में थोड़ा स्किन को फेस के लिए। तो क्योंकि नहाते टाइम तो इतना कुछ मैं नहीं कर पाती क्योंकि मुझे पूरा प्रॉपर इसके लिए फेस के लिए टाइम चाहिए होता है। तो सबसे पहले मैं आपके सामने, अभी मैं नहा के आ गई हूँ वैसे, बट एक बार फेस का मेरे को अच्छे से पूरा क्लीन अप करना है और वो करना है क्योंकि जब मेरे पास टाइम है घूमने जा रही हूँ और तो मैं ये सब कर लेती हूँ। तो इसमें मैंने लिया है मामाअर्थ का फेस उपटन वाला, तो ये बहुत ही माइल्ड है तो मैं इसे ना ऑलमोस्ट ऑल्टरनेट डे पे ले लेती हूँ यूज़ में क्योंकि हार्श नहीं है और एक्सफोलिएट भी कर देता है अच्छे से। तो ये स्क्रब यूज़ करने के बाद, अच्छे से मसाज करने के बाद फिर मैं इसे धो लूँगी। उसके धोने के बाद फिर मैं आपको बताती हूँ आपको मैं क्या करने वाली हूँ। तो अच्छे से फेस वॉश वगैरह करने के बाद मैं अप्लाई करती हूँ थोड़ा बहुत आइस। आप आइस वाटर में फेस डिप भी कर सकते हैं, बट इतना मेरे पास अभी टाइम नहीं है क्योंकि तैयार भी होना है, तो मैंने सीधा ही आइस अप्लाई कर ली। वो बेटर रहता है अगर आप फेस डिप करें कोल्ड वाटर में तो वो ज़्यादा इफेक्टिव है डायरेक्ट आइस अप्लाई करने से। तो जल्दबाजी में जब होती हूँ तो ऐसे कर लेती हूँ। इससे क्या होगा, कुछ भी मैं लगाऊंगी ना पसीना कम आएगा और स्टे करेगा। तो आप भी कभी मेकअप करें या कुछ भी कहीं जाना हो बाहर तो एक बार आइस ज़रूर अप्लाई करें अगर आप ह्यूमिड मौसम में हैं, गर्मी है तो। तो ये अप्लाई करने के बाद मेरा नेक्स्ट स्टेप होगा टोनर के लिए। तो टोनर मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, ये हाइड्रेटिंग टोनर टोनर है और ये ना नाइसिनामाइड वगैरह उससे सब चीज़ें हैं, विटामिन सी। ये the love company organic luxury का है, तो इसका मैं दिखा दूँगी आपको लिंक बाद में। ये काफ़ी अच्छा टोनर है। तो टोनर अप्लाई किया, उसके बाद इसको थोड़ा सा ड्राई होने दूँगी, तो हल्का सा टैप करके छोड़ दूँगी क्योंकि टोनर को कभी आपको मसाज नहीं करनी है। उसके बाद मैं अप्लाई करने वाली हूँ, आजकल मैं ना यूज़ कर रही हूँ वाटर बेस्ड फेस क्रीम। तो ये है ना आयुर्वेदिक क्रीम है, ये ए यूथ वेदा की क्रीम है और ये इसके अंदर ना कोकोनट वाटर, एलोवेरा और सबने नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं और बिल्कुल ये इमल्सिफाइड क्रीम बोलते हैं इसको, जो ना वाटर बेस्ड होती है और ना झट से लगाते ही ना स्किन के अंदर चली जाती हैं। तो ये वाली मैं लास्ट हो गया है मुझे एक महीना यूज़ करते करते, उसका इफेक्ट भी अच्छा है। ये बिल्कुल ना आपके मेल्ट हो जाती है जाके और ना बिल्कुल वो चिपचिपा वाला जैसे ऐसा ना मॉइस्चराइजर लगाया है तो आपको बहुत ऑयली ऑयली लगता है, वो नहीं लगता। तो इसके बाद रेडी होना है और निकाल लिया मैंने ये सूट, क्योंकि मम्मी के घर जाना है तो सूट ही ठीक है। और ये नया भी था, मैंने इसका हॉल भी डाला था, आप देख भी सकते हो मीशो का। तो ये बनाना है मुझे और उसके साथ झुमकियाँ मैं ढूंढ लेती हूँ, कुछ मिलती है तो। तो ऐसा कुछ नहीं था मम्मी के घर कौन हैवी पहनेगा तो मैंने कहा ये वाले इयरिंग्स ले लेती हूँ वाइट मोती वाले पर्ल के, ये मैच भी करेंगे अब झुमकी वुमकी तो मम्मी के घर जाने के लिए बड़ी हैवी हो जाएगी यार। तो ये ले ली मैंने, उसके बाद अब मेरा पेस्ट तो ऑलमोस्ट रेडी हो ही चुका है, मैंने सब क्लीन अप क्लीन अप सब टोनर वगैरह सब अप्लाई कर लिया है। तो अब है बात रेडी होने की और वो है नो मेकअप लुक। तो आप क्या सोचने वाले हो, आप सोच रहे हो क्या मैं क्या अप्लाई करने वाले फाउंडेशन? बिल्कुल नहीं। सबसे पहले मैं करती हूँ अपनी आईब्रोज़ को सेट और तीन शेड्स रहते हैं उसमें डार्क ब्राउन वाला, क्योंकि मेरे आईब्रोज़ ना बनवाती नहीं हूँ तो इसकी वजह से थोड़ी सी ना ऊपर नीचे सी है, थोड़ी सी कहीं से लाइट कहीं से गए, तो वो मुझे सेट करनी पड़ती है कहीं जाने के टाइम पे, कि बड़ा झंझट लगता है मुझे। तो फाउंडेशन वगैरह मैं बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करती हूँ, बहुत रेयर होता है जब मैंने कोई हैवी साड़ी वाड़ी पहननी है कुछ है तो ही सिंपल मैंने अपनी आईब्रो सेट करी और काजल लगा लिया। तो मेरे आईज़ तो ये दो चीज़ें तो मेरे पास परमानेंट रहती हैं, एक तो ये आईब्रो सेट करना और एक काजल लगाना। फिर मैंने लिया है लैक्मे का लूज़ पाउडर, तो ये लूज़ पाउडर मैं बहुत हल्का सा अप्लाई करूँगी क्योंकि मुझे ना बिल्कुल भारी भारी फेस नहीं चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि यार मैंने क्या मेकअप सा कर लिया है, तो मुझे ना बिल्कुल ऐसा चाहिए होता है नेचुरल सा कुछ नहीं लगाओ, बस हल्का सा ऐसे ब्रश कर लूँगी कि थोड़ा बहुत भी जो है वो सेटल डाउन हो जाए, कुछ भी दिख रहा है पोर्स वगैरह बंद हो जाए, तो वो सब सही लगता है। क्योंकि यार फाउंडेशन वगैरह ना अलग से दिखाई देती है यार, मुझे पसंद नहीं है। तो ये मैंने ली है लिपस्टिक मिस क्लारी की, मेरे पास पड़ी थी, ये वाला शेड मुझे पसंद है, तो ये लगा के फिर हल्की सी लिपस्टिक लगा के अब इसी लिपस्टिक से मैं सब जगह ऐसे थोप लूँगी। अभी दिखना ज़रा मैं आइज़ पे भी, नोज़ पे भी, साइड्स पे भी, चीक्स पे भी, क्योंकि वो यार वो लड़कियाँ नहीं होती हैं वो लाल लाल टमाटर जैसे गाल लेके घूमती रहती हैं, तो वो वही कर रही हूँ मैं भी यहाँ पे। तो मैंने लिया ये आइस के ऊपर टैप किया, निकल इतना डर डर के किया है क्योंकि <laughs> मुझे डर लगता है ज़्यादा ना हो जाए, तो बहुत लाइट लाइट सा ले लूँगी, ज़्यादा मुझे दिखाना नहीं है क्योंकि मुझे ऐसे नहीं बन के जाना कि मैं बहुत मेकअप थोप के आई हूँ। तो मैंने हल्का सा टैप किया, इससे ज़्यादा आप भी मत करना नहीं तो अलग से नज़र आता है। और ये हल्का सा टैप किया मैंने यहाँ चीक्स पे और थोड़ा सा नोज़ पे, लिप टिप पे और चिन पे, और इसे मैं स्मर्ज कर दूंगी। और बहुत ही मिनिमल रखना फ्रेंड्स अगर आप भी लगाते हो तो, क्योंकि वो बहुत हाईलाइटेड वाले चीक्स ना अलग से दिखाई देते हैं, आप मेकअप थोप के आए हो। और हल्का सा लिया मैंने हाईलाइटर, हाईलाइटर इसलिए लिया क्योंकि मैं अभी रात को जा रही हूँ तो इस वजह से मैंने हाईलाइटर यूज़ कर लिया। अगर डे टाइम होता है तो मैं हाईलाइटर अवॉइड कर देती हूँ। तो हल्का सा टिप पे लिया, चीक्स पे लिया और चिन पे लूँगी और थोड़ा सा फोर हेड पे लेके बस हल्का सा टैप किया। ये भी मैंने ब्रश के अंदर जितना आपको दिखाई तो दे नहीं रखा है, लेकिन बहुत ही मिनिमल रखा है। मैं इसे भी ज़्यादा अपलोड नहीं करूँगी क्योंकि वो दिखता है हाईलाइटर ज़्यादा थोपा हुआ। तो अदरवाइज़ कोई पार्टी होती है तो मैं यूज़ करती हूँ स्विस ब्यूटी का लिक्विड वाला हाइलाइटर और ऐसे कुछ नॉर्मल आउटिंग है तो मैं हाइलाइटर पाउडर वाला ले लेती हूँ, ये थोड़ा लाइट रहता है। तो इसके बाद ऑलमोस्ट मेकअप तो मेरा यही रहेगा, इसके अलावा मैं कुछ करूँगी नहीं। और थोड़ा सा क्या टाइम है इयरिंग्स चेंज करने का तो हाँ मेरी बिंदी रह गई थी, वो ज़रूर मैं लगा लेती हूँ, अगर मैं सूट वूट कैरी कर रही हूँ तो। वो भी ज़्यादा सिंपल नहीं है, काली सी छोटी सी बिंदी लगा लेती हूँ। और इयरिंग्स चेंज करने हैं इयरिंग्स चेंज कर लूँगी जो मैंने आपको दिखाए थे अभी वाइट वाले। और ऑलमोस्ट हो गई हूँ मैं रेडी अभी कुछ एक चीज़ रह गई है, वो मैं आपको आगे वीडियो में दिखाती हूँ। मैंने कर लिया ये सूट चेंज और आप देख ही रहे हो कि कुछ भी ऐसा प्रोमिनेंटली कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। हल्का सा मैंने मेकअप किया है बट वो इतना मेकअप भी करना चाहिए अगर आप भी कहीं जाते हो तो। इससे ज़्यादा मेकअप करना बाकी आपकी मर्ज़ी है, आपकी कैसी हैबिट है, आपका कैसे रूटीन है तो वो आप अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर सकते हो। तो अब बस मेरा एक काम रह जाता है बाल सीधे करने का तो उसके लिए मैंने आइनिंग ब्रश ले रखा है फिलिप्स का, इसका मैंने एक लास्ट टाइम वीडियो भी पोस्ट किया था अमेज़न का। तो ये आइनिंग ब्रश बहुत कंफर्टेबल रहता है मुझे, अगर कहीं जाना है तो मैं इसे यूज़ कर लेती हूँ और बाल इंस्टेंटली सीधे कर देता है। तो ऐसा भी नहीं है कि आपको आइनिंग की, प्रेसिंग की मशीन की ज़रूरत है, सीधा ब्रश मारो और रेडी। और हो गया मेरा लुक रेडी। और मैं कैसी लग रही हूँ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। सिंपल सा मैंने ये लुक आपके लिए रेडी किया है, आप भी ऐसे कर सकते हो। एक मस्त सा सूट, एक अच्छी सी बिंदी, एक अच्छे से इयरिंग्स और हल्का फुल्का मेकअप, लिपस्टिक और एक लूज पाउडर को लेके। उससे पहले ज़रूरी है थोड़ी सी स्किन रूटीन। तो वीडियो आपको ये कैसी लगी मेरी getreadywithme, और एक मैं getreadywithme ज़रूर लेके आऊँगी फॉर जिम। जिम जाते टाइम मेरा क्या शेड्यूल रहता है। तो फ्रेंड्स करती हूँ इस वीडियो को मैं एंड, और ज़रूर कर देना लाइक और कमेंट। और तब तक के लिए bye, take care and don't forget to subscribe my channel.